यहां पर गुजरात कॉंगरेस पेगे आख से लेकिया मुसलिम वर्सिस मुसलिम कैंडिडेट ऐसा हो रहा है। मुसलिम इलागों में मुसलिम कैंडिडेट को खड़ा गये कही न कहीं कोलोराईजेशन किया चारा है। अमेठी राहूल गांदी हारे न, मेरी व्यस्य हारे है, आरे सुनो सुनो, आप यहां वहां की बात मत करो, आप वहां पर क्यूं हार गए अमेठी को, मैं तो नहीं था वहां पर, अमेठी हार गए आप, आपके यहीं के मेले भाग गए बीजेपी में में से पूछ के गए करनाटक में भाग गए बीजेपी में राजिस्तान में भाग गए मदिया परदेश में तो सरकार गिर गई करनाटक में सरकार गिर गई आपकी वज़े से बीजेपी सरकार करनाटक में बनी मदिया परदेश म बनी और एक बास सुनिए दोजार अठारा में मदिया परदे राजिस्तान चत्रीजगड का विदान सभा का चुना हुआ आप तीनों स्टेट जीते जीते ना कॉंग्रेस ने और आप जब पार्लेमेंट का अलेक्शन होता है आप सिर्फ एक एक लोग सभा जीते राजिस्तान का मुख्यमंद्री का बेटा हार जाता मैं लड़ा क्या वहाँ पर ये आरग्यूमेंट बिल्कुल गलत है मैं भारत की लोग तंत्र में मुझे अख्तियार है कहीं बेक्शन लड़ने का आपके समझे कि मुसल्मान गुलाम है आपका आपके मुसल्मान को क्या यरगमाल बना के रखे क्या आप हम लड़ेंगे मुद्वों पर और उन पर छोड़ेंगे जनता के पर किस कोड़ डाले ना डाले आप मेरे खिलाप नहीं लड़ते का हिदराबाद में एलेक्शन लड़ते ना मेरे खिलाफ मेरे खिलाफ तो राहूल गांदी आ के कैमपेंड किये दू-द परिवार है अरे बही तुमारा ये परिवार संग परिवार से भी दूरत नहीं हमार को तो यह चीज़ है ग्यान वापी मस्जिद के बारे में कॉंग्रेस क्यों नहीं मुझ खोलती बो ना बही पार्लिमेंट का एक्ट है ना छोड़ दो मुसलमान की मस्जिद तो छोड़ आप आपको मुसलमान का और मुस्जिद से वास्ता नहीं मानता हूं में बर खानून से तो वास्ता है ना तुमको बोलो ना उसके ओपर खानून का है आज बोलते आप इतने दिन से हम जब बोल रहे थे तो उनको मालू हो गया कि अब तो मामला गरम हो गया हिजाब के बारे में बोलने से आपको डर क्या है मेरा कल्चर का हिस्सा है मैं पहनना चाह रहा हूं मेरी बेटी पहनना चाहरी कोई नहीं पहनता तो कोई पहनना चाहरी तो आप क्यों नहीं बोलेंगे उस पर आप नहीं बोलना चाहते इन चीजो झाल झाल